सो हेलो दोस्तों, once again welcome back to my channel. So दोस्तों, हमेशा की तरह आज का वीडियो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको ड्राइंग पेड में समझाता हूँ, उसके बाद लाइव करंट में समझाऊंगा। तो चलो सबसे पहले ड्राइंग पेड में समझते हैं। सो दोस्तों, अब आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने डिफरेंट डिफरेंट लेवल रखे हुए हैं। तो ये लेवल ऐसे समझो कि कोई हिस्ट्री के लेवल है, मतलब कि मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड आ रहा था तो यहाँ पे लेवल्स रख दिए थे, ठीक है। तो अब एक भी पॉइंट मिस नहीं करना है दोस्तों, पूरा वीडियो ध्यान से देखना है क्योंकि एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाला है। सो समझो कि यहाँ से मार्केट ऊपर ऐसा आया है, ठीक है। तो अब मार्केट का फर्स्ट टारगेट क्या होगा, यहाँ से यहाँ से फर्स्ट टारगेट होगा ये वाला। अभी ये लेवल को मत देखो, खाली यहाँ पे ध्यान दो, ठीक है। अब वो मार्केट का फर्स्ट टारगेट होगा ये वाला लेवल। तो अब मार्केट यहाँ से डिसाइड करेगा कि कहाँ पे जाना है। तो वो कैसे डिसाइड कर रहे करेगा, मतलब कि आपको यहाँ पे कैंडल रीडिंग करनी है। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कि कैसे कैंडल रीड करते हैं, पर सबसे पहले मैं आपको ये लेवल्स के बेसिक रूल है वो दिखा देता हूँ, क्योंकि आपको लेवल्स के बेसिक रूल नहीं पता होगा ना तो आप कितने भी अच्छे लेवल रख दो वो आपके लिए काम ही नहीं करेंगे, ठीक है। तो आप सबसे पहले इसके रूल जान लो कि मतलब कि कैसे लेवल्स वर्क करते हैं, ठीक है। सो अब देखो कि मार्केट ने यहाँ पे डिसाइड किया, चलो कि अब यहाँ से ब्रेकआउट हो गया, समझ लो कि ब्रेकआउट हो गया। तो जैसे ही ब्रेकआउट होता है तो मार्केट यहाँ पे रिट्रेस होता है या फिर यहाँ से डायरेक्टली कंटिन्यू करके नेक्स्ट लेवल को टारगेट करता है ये वाले, ठीक है। अभी समझ लो कि यहाँ पे मार्केट ने डिसाइड किया कि यहाँ सेलिंग के लिए ही जाना है, मतलब कि सेलर्स की कैंडल यहाँ पे स्ट्रॉन्ग दिख रही है, तो फिर कंटिन्यू मतलब कि डाउन ट्रेंड के लिए मतलब कि मार्केट जाएगा, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। आपने कई बार देखा होगा कि आपकी स्ट्रेटेजी वर्क नहीं करती, तो उसका रीज़न ही यही है दोस्तों कि आपको पता ही नहीं है कि वो स्ट्रेटेजी को अप्लाई कहाँ पे करनी है, ठीक है। अभी समझ लो कि आप यहाँ पे डाउन डायरेक्शन के लिए कोई स्ट्रेटेजी अप्लाई कर रहे हो, आपको पता है कि यहाँ से रिवर्स हो गया है, ये लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट नहीं दिया, ठीक है। तो फिर यहाँ से आपको अप डायरेक्शन के लिए क्यों ट्रेड लेना है, समझ रहे हो। यहाँ से आपको कभी भी अप डायरेक्शन के लिए ट्रेड नहीं लेना है। तो आप मेरे को टेलीग्राम पे भी मैसेज करते हो कि सर कोई स्ट्रेटेजी दिखा दो, तो दोस्तों कोई स्ट्रेटेजी होती नहीं है, ये प्राइस एक्शन ही होता है। पर आपको जो स्ट्रेटेजी होती है तो उसको कहाँ पे अप्लाई करनी हो वो सीखना पड़ेगा, ठीक है। आपके पास कोई अप डायरेक्शन के लिए स्ट्रेटेजी है, डाउन डायरेक्शन के लिए स्ट्रेटेजी है, तो आप, आपको यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा।
पर्टिकुलर कोई जगह पे अप्लाई करना पड़ेगा। आप सब जगह मतलब कि अभी समझ लो कि अप ट्रेंड चल रहा है तो अब यहाँ पे आप डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले रहे हो तो फिर कहाँ से काम लगेगा, फिर वो आपका ट्रेड मतलब कि लॉस ही होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये बात का खास ध्यान रखो, ठीक है। सो दोस्तों अब यहाँ पे मार्केट ने ब्रेक कर दिया, तो जब भी लेवल को ब्रेक करता है तो रिट्रेसमेंट कैंडल आती है या तो फिर डायरेक्टली मार्केट कंटिन्यूएशन करता है। तो अब आप यहाँ पे मतलब कि लेवल्स आपको पता है कि लेवल्स ऐसे वर्क करते हैं, तो आपको यहाँ पे कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है, ठीक है। मैं स्पेशली ये स्ट्रेटेजी आज 1 मिनट के लिए दिखा रहा हूँ कि 1 मिनट में आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, कौन से लेवल आपको काउंट करने हैं, कौन से नहीं करने हैं, ठीक है। तो मार्केट ने कंटिन्यूएशन करके ये लेवल को टारगेट किया। अब वापस यहाँ से मार्केट डिसाइड करेगा कि वापस कहाँ जाना है, तो उसके लिए आपको कैंडल रीडिंग की जरूरत पड़ेगी वापस, ठीक है। अभी समझ लो कि मार्केट वापस यहाँ से डाउन डायरेक्शन के लिए आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि ये लेवल को भी रिस्पेक्ट ना दे और डायरेक्टली यहाँ से मतलब कि सेलर्स के लिए मार्केट चला जाए, तो फिर आपको यहाँ पे सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ही देखनी है दोस्तों। खाली मैं ये लेवल्स के लिए आपको बोल रहा हूँ कि आप लेवल्स को काउंट करके भी आप ट्रेड ले सकते हो, पर आपको आना चाहिए कि कैसे लेवल्स लेवल मतलब कि वर्क करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मार्केट आ गया, ठीक है। अब यहाँ से रिवर्स हो गया, तो अब यहाँ पे मेरा क्वेश्चन है कि आप यहाँ पे कभी भी पुट डायरेक्शन के लिए ट्रेड लोगे? यहाँ पे रिवर्स आ गया, उसके बाद की बात है, ठीक है दोस्तों। ये मेरा क्वेश्चन है आपसे, आपको क्यों लेना है यहाँ पे पुट डायरेक्शन के लिए ट्रेड, यहाँ से रिवर्सल हो गया तो, ठीक है। तो आप खुद को क्वेश्चन करो। अब यहाँ से रिवर्स हो रहा है तो मार्केट डेफिनेटली ये लेवल को तो हिट कर देगा, ठीक है। मतलब कि लेवल्स के रूल ही होते हैं ऐसे, ठीक है। भले ही आपको ऐसा होगा कि कैंडल स्टिक को रीड करना इंपॉर्टेंट है, हाँ इंपॉर्टेंट है, पर उससे ज़्यादा तो लेवल्स काम करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं इसलिए ही बोलता हूँ कि आपकी स्ट्रेटेजी को आप पर्टिकुलर कोई जगह पे अप्लाई करो, सब जगह अप्लाई मत करो, वरना तो आपका लॉस ही होगा, मैं आपको सीधा बोल रहा हूँ, ठीक है। अब समझ लो कि यहाँ से वापस ऐसे रिवर्स हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपको मतलब कि 20% कैंडल को रीड करना है, 80% आपको लेवल ही वर्क करेंगे, ठीक है। तो रिवर्स हो गया तो आप सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखो, ये अभी रेंजिंग मार्केट हो गया है, ठीक है। अभी समझ लो कि वापस यहाँ से रिवर्स होता है, ये लेवल को ब्रेक कर देता है, तो आप मतलब कि लेवल को काउंट करते हुए और कैंडल को रीड करते हुए आप यहाँ से ये जैसे ही ब्रेक होता है इसके बाद कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेते हुए चले जाओ, सीधा एकदम सिंपल, आपको कोई इंडिकेटर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो अब आपने ये देख लिया, ठीक है, कि यहाँ पे आपको कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। अब आपने पता है मेरे को, मैंने आपको यहाँ से एक वीडियो पहले मैंने आपको दिखाया था कि नॉन स्टॉप आपको टेन टू फिफ्टीन कैंडल देखने मिलती है। तो इसी जगह पे ही मतलब कि आती है कि एक बार लेवल को रिस्पेक्ट नहीं दिया, दूसरी बार लेवल को नहीं दिया, तीसरी बार नहीं दिया, तो फिर वो नॉन स्टॉप कैंडलें बनती जाती है ऐसे ही, ठीक है। तो आप लेवल को काउंट करते हुए ऐसे ट्रेड ले सकते हो, ठीक है। तो ये अभी मैं आपको ये ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, इसमें मेरा एक ही मोटिव है कि आप लेवल को मतलब कि ज़्यादा इंपॉर्टेंस दो, कैंडल को बहुत कम दो, क्योंकि कैंडल रीड करना ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। पर लेवल्स को आपको पता होगा कि लेवल यहाँ पे है, मार्केट ने ये लेवल को ब्रेक किया है, तो अब नेक्स्ट टारगेट होगा ये वाला। तो आपको क्या ढूंढना है कि यहाँ से आपको कॉल डायरेक्शन की अपॉर्चुनिटी दिखे, ठीक है। आपको ये देखना है कि यहाँ पे आपको कॉल डायरेक्शन की अपॉर्चुनिटी देखनी है, क्योंकि ये लेवल तो टूट गया है, ये लेवल सब खत्म हो गया, तो ये लेवल का अभी काम ही नहीं है। आपको नेक्स्ट लेवल है ये, आपको ये काउंट करना है, अभी ये भी नहीं देखना है। आपका एक ही मतलब गोल होना चाहिए कि ये लेवल तक मेरे को कैसे अपॉर्चुनिटी मिले कि मैं कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लूँ, ठीक है। तो आप ऐसे ट्रेड ले सकते हो। फिर यहाँ तक मार्केट आ गया, अब यहाँ पे सोचना है, मतलब कि देखना है मार्केट में क्या हो रहा है। मार्केट में मतलब कैंडल है छोटी छोटी बन रही है, वरना इसको मतलब कि ब्रेक करने का ट्राई कर रहा है, ठीक है। अभी छोटी छोटी कैंडल बन रही है, तो वापस यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पे सेलर्स आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो जैसे ही आपको स्ट्रॉन्ग एक दो रेड कैंडल दिखने मिले तो फिर आप वापस यहाँ से सेलिंग के लिए चले जाओ, सिंपल। आपको अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड देखना ही नहीं है। आपको ऐसा होगा कि अप ट्रेंड में अप की तरह ट्रेड लेना है तो वो सब चलो निकाल दो। आपको ये देखना है कि लेवल्स कौन से है। लेवल्स ये है, यहाँ पे ब्रेक हुआ है तो यहाँ पे मेरे को कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है, अपॉर्चुनिटी देखनी है, मतलब कि मेरे को यहाँ पे कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। जैसे ही यहाँ से रिवर्स हो रहा है तो यहाँ पे मेरे को डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। अभी समझ लो कि यहाँ से डाउन हो रहा है, यहाँ से भी डाउन हो रहा है, तो आपको यहाँ पे अब टेन टू फिफ्टीन रेड कैंडल देखने को मतलब कि मिल सकती है, क्योंकि लेवल्स को मतलब कि रिस्पेक्ट ही नहीं दे रहा है मार्केट, तो फिर क्या मतलब है यहाँ पे आप कॉल डायरेक्शन के लिए मतलब कि ट्रेड की अपॉर्चुनिटी देखो।
जैसे ही ये दो लेवल ब्रेक होते हैं तो आप इसके बाद यहाँ से यहाँ से कैंडल कंपैरिजन करो या कोई आपकी पर्सनल स्ट्रेटेजी हो तो उसको यहाँ पे डाउन डायरेक्शन के लिए मतलब कि अप्लाई करो, ठीक है। तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। मैंने आपको ये अभी मेरे इसके पहले वाले वीडियो में दिखाया था कि स्विंग हाई और स्विंग लो की स्ट्रेटेजी, मतलब कि स्ट्रेटेजी नहीं थी, वो बेसिक रूल थे, उसको आप स्ट्रेटेजी में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो उसको आप यहाँ पे पर्टिकुलर मतलब पर्टिकुलर कोई भी जगह पे अप्लाई करो, ठीक है दोस्तों, तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेगा। अभी स्विंग हाई और स्विंग लो आप यहाँ पे अप्लाई करके देखो तो आपको क्यों रिजल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। ये पूरा मतलब कि कॉन्सेप्ट है ये प्राइस एक्शन का, जो आपको मतलब कि कोई भी नहीं बताएगा कि इसे वर्क करता है, ठीक है। तो आप लेवल को मतलब कि इसे इंपॉर्टेंस दो ज़्यादातर। आप कैंडल्स को मत देखो कि आपको क्या है कि एक दिमाग में ऐसा हो गया कि एक बुलिश कैंडल दिख गई ग्रीन कलर की, तो आपको बस वहीं पे ही मतलब कि ट्रेड लेना है कोल्ड डायरेक्शन के लिए। ऐसा नहीं होता है कभी भी। आपने देखा होगा कि हैमर कैंडल बन गई, इन्वर्टेड हैमर बन गई, तो भी वहाँ से रिवर्सल हो रहा है, कंटिन्यूशन हो रहा है। तो इसका रीज़न ही यही है दोस्तों कि वो कौन सी जगह बन रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो आप लोग समझते नहीं हो, ठीक है। तो ये सबसे बेसिक रूल है मार्केट के, तो आपको समझने पड़ेंगे तभी आपको मतलब कि कम्प्लीटली समझ आएगा। अभी मैंने आपको, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि आप कैंडल्स को जब रीड कर रहे हो तो आपके थोड़े मतलब कि लिमिटेड रूल्स बना लो कि आपको ये कैंडल्स पे ही ट्रेड लेना है। तो मैं आपको हर बार समझाता हूँ कि जैसे कि ये एक ग्रीन कैंडल है तो आपको कंटिन्यूएशन के लिए जाना है तो इसकी ओपनिंग मतलब कि दूसरी कैंडल जहाँ से ओपन हो रही है वो देख लो कि इसकी जहाँ से क्लोजिंग हुई है यहाँ से ओपन हो रही है तो आप कॉल के लिए जाओ, कि फिर बॉडी के अंदर से ओपन हो रही है तो भी कॉल के लिए जाओ। फिर अवॉइड करना है कहाँ से, जैसे कि यहाँ पे कैंडल क्लोज हो गई तो इसके बाद गैप अप ओपनिंग दे रहा है और ऊपर लेवल यहाँ पे समझ लो कि यहाँ पे लेवल है और यहाँ पे गैप अप ओपनिंग दे दी, तो यहाँ पे आपको 10 में से 9 बार रिवर्सल देखने मिलेगा। मतलब कि ये मैं पर्सनली बहुत बार यूज़ करता हूँ दोस्तों। और ये सब चीज़ें मिला के आप एक कॉन्सेप्ट बना लो कि यहाँ पे आपको अप्लाई करना है लेवल्स पे, तो आपको कैसे रिजल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको थोड़ा मतलब कि हिस्ट्री में जाके चेक करना पड़ेगा, आपको बैक टेस्टिंग करना पड़ेगा, तब जाके आपको रिजल्ट मिलेगा ना, ठीक है। अब डायरेक्ट जाके ट्रेड ले रहे हो तो वो कैसे पॉसिबल है, ठीक है। मार्केट के बेसिक रूल मतलब कि जानना बहुत ही ज़रूरी है। अभी डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले रहे हो तो रेड कैंडल है तो बॉडी में से ओपनिंग दे रही है तो आप डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले लो, सिंपल।
मतलब कि कोई लेवल नहीं है, तो ये भी ध्यान रखना है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कोई लेवल है। अब यहाँ पे थोड़ा गैप है तो आप देख लो कि बॉडी में से भी ओपनिंग दे रही तो ये तो आपका शॉर्ट शॉर्ट हो गया ना, ठीक है। तो चलो मैं आपको अब लाइव मार्केट में देख, मतलब कि लेवल्स रख के भी दिखाता हूँ और मैं आपको हिस्ट्री में भी थोड़ा चेक मतलब कि चेक करके दे, दे, दिखाता हूँ कि कैसे लेवल्स वर्क करते हैं और आपको कहाँ कहाँ पे ट्रेड लेना है। और आप स्विंग हाई स्विंग लो को भी ऐड करो, कैंडल कंपैरिजन भी ऐड करो, तो आपको क्या है ट्रेड लेने में बहुत ही मजा आएगा और आपकी एक्यूरेसी 110% अच्छी हो जाएगी। आपको 70-80% भी एक्यूरेसी मिल रही है ना, तो वो आप, आप जो मनी मैनेजमेंट फॉलो कर रहे हो ना, तो वो आपके लिए बेस्ट है, समझ रहे हो। 100% तो कहाँ पे भी एक्यूरेसी नहीं मिलती है, कभी कभी लॉस होता ही है, मेरा भी होता है दोस्तों, ऐसा नहीं है। तो बस ऐसे ही मतलब कि लेवल्स वर्क करते हैं। तो मैं आपको चलो थोड़ा हिस्ट्री में जाके भी चेक करवाता हूँ, उसके बाद एक दो लाइव ट्रेड लेके दिखाऊंगा। तो चलो हिस्ट्री में चेक करते हैं। सो दोस्तों अब मैं आपको लाइव मार्केट में समझाऊं उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि आपने मेरा पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से जाकर ज्वाइन कर लो। मैं आपको ज्वाइन करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हो कि यहाँ पे मैं खुद के लाइव अकाउंट के साथ ट्रेडिंग के सिग्नल देता हूँ। और दोस्तों दूसरी बात कि आपको मेरा free VIP signal group join करना तो वो भी ज्वाइन कर सकते हो। सो टेलीग्राम के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही है, सो ज्वाइन करना मत भूलना, ठीक है। तो चलो मैं आपको थोड़ा हिस्ट्री में दिखा देता हूँ कि कैसे लेवल्स वर्क करते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि ये लेवल्स है वो प्योर प्राइस एक्शन पे डिपेंड है, मतलब कि ये प्राइस एक्शन का पार्ट है पूरा, और आप इसमें स्ट्रेटेजी अप्लाई करो, ठीक है। इसको स्ट्रेटेजी मत समझो, मैं आपको पहले ही बोल दूं ये बात। कई लोग मेरे को बोलते हैं कि ये वर्क नहीं करती, तो भाई तुम लोगों को पहले मतलब कि अप्लाई करना पड़ेगा आप जो यूज़ कर रहे हो उसमें, तब जाके आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। वरना आप एक ही चीज़ यूज़ करोगे कि समझ लो कि मैंने लेवल समझा दिया, फिर आपको थोड़ा कैंडलस्टिक का भी नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। तो चलो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे रिवर्स हुआ है मार्केट, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना कि मार्केट ने फर्स्ट टारगेट क्या किया, ये नीचे एक छोटा सा एक कैंडल वाला लेवल था, उसको मैं आपको लेवल्स रखना नहीं सिखाऊंगा, वो मैंने बहुत वीडियो में दिखा दिया है, तो आप पिछले वीडियो में जाके चेक कर सकते हो। मतलब कि हर एक वीडियो में मैंने आपको दिखाया हुआ है कि कैसे लेवल्स लेवल्स रखते हैं, ठीक है। सो अब ध्यान से देखना, यहाँ से रिवर्स हुआ तो मार्केट ने ये लेवल को टारगेट किया, फिर वहाँ वहाँ से रिवर्स हुआ, ठीक है। तो एक देखो यहाँ पे नीचे भी एक सपोर्ट लेवल है, तो यहाँ पे एक छोटी सी रेड कैंडल बनी, यहाँ से रिवर्स हुआ। तो आप यहाँ से जो आपके पास कैंडल स्टिक का अच्छा नॉलेज हो तो आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एक ही कैंडल देख के आप यहाँ पे कॉल डायरेक्शन के लिए 1 मिनट के लिए ट्रेड ले सकते हो। ये स्पेशली मैं आपको 1 मिनट के लिए समझा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। आप कोई भी टाइम फ्रेम में ये अप्लाई कर सकते हो, पर मैं स्पेशली आज 1 मिनट के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो देखो कि यहाँ से रिवर्स हुआ, अब दूसरा टारगेट क्या होगा, ये वाला या फिर ये वाला लेवल। ये पूरा जोन बनाना पड़ता है दोस्तों। लेवल पर्टिकुलरली आपको नहीं पता होता कि मतलब कि आपको नहीं पता होता है कि कौन सा लेवल वर्क करता है, ठीक है। बस आपको प्रेडिक्ट करना होता है कि ये लेवल वर्क करेगा कि नहीं, इसमें आपकी एक्यूरेसी अच्छी हो जाती है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, जैसे ही यहाँ से ब्रेक हुआ तो मार्केट मार्केट ने ये लेवल को टारगेट किया। अब यहाँ पे देखो, अभी समझ लो कि यहाँ पे आपको रिवर्सल लेने का मतलब कि आपके पास क्या रीज़न है कि ये लेवल से आप रिवर्सल ले सकते हो। ये जो लेवल है यहाँ पे ये कैंडल देख के, क्योंकि ये तो एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है ना, तो यहाँ पे तो आप रिवर्सल के लिए नहीं ट्रेड ले सकते हो। अब यहाँ पे बात है, इससे छोटी कैंडल है तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा इग्नोर करना है कि अभी थोड़ा मतलब कि बार्स का प्रेशर कम है। जो ये लेवल को ब्रेक कर रहा है थर्ड कैंडल, तो आप कोल्ड डायरेक्शन के लिए जा सकते हो, ठीक है। पर आप देखो यहाँ पे थोड़ा सेलर्स ने इंटरेस्टेड दिखाया, मतलब कि सेलर ने यहाँ पे इंटरेस्ट दिखाया, ठीक है। तो अब सेलर ने जैसे ही इंटरेस्ट दिखाया तो आप देखो बार्स कितने छोटे हो गए, मतलब कि ये बॉडी को कंपेयर करो, ये बॉडी को कंपेयर करो, ठीक है दोस्तों। तो आपको परफेक्टली देखने मिलेगा कि ये बार्स और ये बार्स यहाँ पे बहुत ही मतलब कि कम हो गए बार्स, ठीक है। तो अब यहाँ से ये लेवल से अब सेलर्स के आने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो ये फर्स्ट टू कैंडल है, उसको देख के आप बोल सकते हो कि अब थोड़े थोड़े यहाँ पे सेलर्स इंटरेस्ट दिखा रहा है, ठीक है। ये देखो बाहर से आए, इसके बाद सेलर्स थोड़े से आए, फिर ज़्यादा आए, बॉडी कंपेयर करो, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक ट्रेड ले सकते हो पुट डायरेक्शन के लिए, ठीक है। अब समझ लो कि अब सेलर का टारगेट क्या होगा, ये वाला लेवल, तो यहाँ पे तो आपका विन हो जाएगा। फिर मैं आपको एक अच्छा सा ट्रेड और दिखाता हूँ, जो मैं आपको हर एक बार दिखाता हूँ, बोलता हूँ कि ऐसे कैंडल को देख के आप इग्नोर मत करो, ट्रेड ले लो। ये कैंडल जैसे ही क्लोज हो, हो गई तो इसके अंदर देखो एक छोटी सी कैंडल वापस अन, उसके अंदर ही क्लोज हो गई, देख रहे हो, ये लेवल है, वापस ये लेवल है, देखो ये लेवल है। अब यहाँ पे एग्जैक्ट देखो तो ये आपका कितना अच्छा ट्रेड होता, ठीक है दोस्तों। अब ध्यान से देखो वापस, ये ग्रीन कैंडल ने ये लेवल को ब्रेक कर दिया, तो यहाँ पे सेलर्स ने भी इंटरेस्ट मतलब दिखाना बंद कर दिया था। तो अब नेक्स्ट मतलब कि नेक्स्ट टाइम आप देखो कि कैसे वापस बार्स ने कंटिन्यूएशन किया। तो अब यहाँ पे देखो, बायर्स ने यहाँ तक जाने का ट्राई किया और सेलर्स ने देखो यहाँ से टच करके वापस रिवर्सल दे दिया, ठीक है। तो वापस सेलर्स कौन सा लेवल फॉलो करेगा, ये वाला लेवल। देखो यहाँ से हुआ, वापस यहाँ से ये फेक ब्रेकआउट हो गया, तो यहाँ से रिवर्सल दिया, देखो वापस, अरे ये देखो कैंडल उसके अंदर क्लोज हो गई, तो इसको फेक ब्रेकआउट बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो एक दूसरी बात बोलूँ कि ये कैंडल और दोजी कैंडल को कभी भी काउंट मत करो, कैंडल जब भी क्लोज हो कैंडल के अंदर तो ये काउंट मत करो, इसको आप काउंट कर सकते हो। दोजी के अंदर एक अच्छी कैंडल क्लोज हो गई तो इसको आप फेक ब्रेकआउट बोल सकते हो। तो यहाँ पे आपका परफेक्ट श्योर शॉट रहेगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब यहाँ पे देखो ये लेवल को मार्केट ने ब्रेक किया तो यहाँ पे रिट्रेसमेंट कैंडल आई और वापस यहाँ से कैसे बायर्स ने कंटिन्यूएशन किया, ठीक है। तो अब दूर के लेवल तो इतने मतलब कि 1 मिनट में जब आप भी ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपको दूर के लेवल इतने नहीं देखने, इतने देख लिए बहुत है, मतलब कि देखो इतने देख लिए बहुत हो गए, ठीक है। अब आपको पता चल गया कि यहाँ से रिवर्सल हो गया है तो यहाँ से बाहर से ही कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो आप कभी भी यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि आपको कभी भी यहाँ पे सेलिंग के लिए अपॉर्चुनिटी नहीं देखनी है, ठीक है। ये जो आपको एक दो कैंडल एक दो कैंडल दिख रही है वो किस लिए दिख रही है, क्योंकि ये देखो ये लेवल है, ये वाला लेवल है, यहाँ से रिवर्सल हो रहा है। पर आपको कैंडल कंपैरिजन अच्छा आ गया ना, कैंडल स्टिक को रीड करना, तो आप मतलब कि यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। देख लो फिर से कैसे मार्केट मतलब कि लेवल्स को फॉलो कर रहा है, ठीक है, आपके सामने ही है पूरा, ठीक है। तो आप बस मतलब कि एक बात का ध्यान रखो कि आपको किस डायरेक्शन में ट्रेड लेना है, तो आप इस पे से मतलब कि डिपेंड हो जाएगा कि यहाँ पे ही आपको ट्रेड लेना है, मतलब कि आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि आपको यहाँ पे कोल्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। छोटी छोटी जगह में आपको जो आपको रिस्क लेना आता है तो आप यहाँ पे सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखो, यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखो, ठीक है। तो चलो मैं आपको दूसरे मार्केट में भी समझाता हूँ। सो दोस्तों चलो मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ कि लेवल्स कैसे वर्क करते हैं। सो, यहाँ पे तो कोई लेवल नहीं थे, तो मैंने रिसेंटली जो लेवल बने उसको ही काउंट किया है, ठीक है। तो यहाँ से रिवर्स हुआ, यहाँ से रिवर्स हुआ, ठीक है। तो अब गेम कहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से।
यहाँ पे मेरे को डाउन डायरेक्शन के लिए अपॉर्चुनिटी देखनी है, ठीक है। सो अब यहाँ से स्ट्रॉन्ग सेलर्स दिखे तो आपको कैंडल कंपैरिजन आता है, तो आप डायरेक्टली यहाँ पे डाउन डायरेक्शन की अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। अभी समझ लो कि यहाँ पे कैंडल के अंदर कैंडल क्लोज हो गई, पर मैंने आपको अभी आपको यहाँ पे समझाया था कि जब भी दोजी कैंडल कैंडल के अंदर क्लोज हो तब उसको काउंट नहीं करना है, क्योंकि दोजी कैंडल क्या है कि कई बार वर्क करती है, कई बार नहीं करती है, ठीक है दोस्तों। तो दोजी कैंडल को काउंट नहीं करना है। अभी समझ लो कि दोजी कैंडल के अंदर कोई रेड कैंडल क्लोज हो जाती है तो उसको काउंट कर सकते हो, पर रेड कैंडल के अंदर दोजी कैंडल काउंट हो जाए तो उसको मत काउंट करो, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ से रिवर्स हुआ तो मार्केट का टारगेट होगा ये वाला पॉइंट कि यहाँ तक मार्केट को जाना है, ठीक है। ये छोटे छोटे जो एक एक कैंडल वाले लेवल होते हैं वो कैसे वर्क करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। समझ लो कि यहाँ पे जो वन कैंडल है उसका लेवल है, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना कि यहाँ पे मार्केट ये लेवल को टच करे बिना ही रिवर्स हो गया था, ठीक है। अब यहाँ पे दो जी कैंडल है तो यहाँ पे तो ट्रस्ट नहीं करना है। इसके बाद देखो कि एक ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल आई तो छोटी ग्रीन कैंडल आई और इसने स्विंग हाई बनाया हुआ था। मैंने आपको मेरे प्रीवियस वीडियो में दिखाया था कि स्विंग हाई और स्विंग लो की वैल्यू कैसे होती है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एक छोटी ग्रीन कैंडल आई, इसने स्विंग हाई बनाया था, ठीक है। इसके बाद बड़ी ग्रीन कैंडल आई कंपैरिजन में, ठीक है, स्विंग हाई भी बनाया था, पर ये देखो कि ये खुद के मतलब कि वीक को ही क्रॉस नहीं कर पाया, मतलब कि उसके पहले वाला जो ग्रीन कैंडल था, ग्रीन कैंडल था, इसके मतलब कि जो अपर वीक है इसको ही क्रॉस नहीं कर पाया, और ऊपर से कैंडल का यहाँ पे लेवल था, ठीक है, खुद के कैंडल के अंदर भी कैंडल क्लोज हो गई, तो यहाँ पे आपका श्योर शॉट रहेगा, ठीक है। ये रेड कैंडल, अब ये रेड कैंडल ने देखो कि एक स्विंग लो बनाया हुआ है और एक हाई नहीं बनाया हुआ, ठीक है, मतलब कि प्रीवियस कैंडल से एक लो बनाया हुआ है और स्विंग हाई नहीं बनाया हुआ, तो यहाँ पे सेलर्स प्रेजेंस है आप बोल सकते हो, ठीक है। तो आप इसके बाद भी एक पुट डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले सकते हो, जैसे मैं लेता हूँ मार्केट को रीड करते, मतलब कि मार्केट को रीड करते हुए आप अपनी स्ट्रेटेजी को अप्लाई करो तो आप, आप भी ले सकते हो ट्रेड, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ट्रेड लेता और अब यहाँ पे देखो कि मार्केट में कैसे रिवर्सल हुआ है, मतलब कि यहाँ पे कैसा कैसा रिजेक्शन मिला है जो कैंडल है उसको। तो इसके बाद स्ट्रॉन्ग बायर्स आए, ये देखो ठीक है। ये जो वन कैंडल वाला लेवल है वो कैसे वर्क करता है मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। जब भी कैंडल के अंदर कैंडल क्लोज होती है ना तभी ये लेवल वर्क करेगा, वरना तो वन कैंडल वाला जो लेवल होता है वो तब वर्क नहीं करता, ठीक है। तो आप ऐसी जगह पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बार दिखे, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बार दिखे। अब यहाँ पे कोई लेवल नहीं है, ये लेवल को मैं काउंट नहीं करूंगा क्योंकि कैंडल के अंदर कैंडल क्लोज नहीं हुए, मैंने जैसे कि आपको यहाँ पे बताया था। तो यहाँ पे मेरा श्योर शॉट होता ये वाले कैंडल, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आंखें बंद करके ट्रेड ले लेता, मैं यहाँ पे ज़्यादा अमाउंट भी यूज़ कर सकता था, ठीक है। अब मार्केट ने टारगेट किया ये वाला लेवल। अब देखो कि यहाँ पे धीरे धीरे सेलर्स ने आने का ट्राई किया और सेलर्स आ भी गए। अब सेलर्स यहाँ पे आए, अब ये लेवल से देखो कि रिवर्स हो गया है, ठीक है। तो रिवर्स देखो कि कैसे हुआ, मैंने अभी आपको यहाँ पे दिखाया था कि वन कैंडल वाला लेवल कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पे देखो कैंडल आई, इसका वीक है, इसके अंदर ही क्लोज हो गई कैंडल, और इस, इसने ऊपर से एक हाई बनाया हुआ है, स्विंग हाई देखो, और एक लो भी नहीं बनाया हुआ है। कैंडल है, इसके अंदर कैंडल क्लोज हो गई, इसने ऊपर साइड एक हाई बनाया हुआ है प्रीवियस कैंडल से, और एक न्यू लो भी नहीं बनाया हुआ। तो यहाँ पे मेरा श्योर शॉट होता, वन कैंडल का लेवल भी मेरे को मिल गया था ये वाला। तो मैं यहाँ पे भी आंखें बंद करके ट्रेड ले लेता, सिंपल। तो यहाँ पे भी मेरा श्योर शॉट होता, ठीक है। फिर देखो मार्केट यहाँ गया, वापस रिवर्स हुआ, वापस रिवर्स हुआ, कैंडल के अंदर कैंडल क्लोज हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे लेवल है एक छोटा सा और उसके ऊपर वाला ये वाला, ये पूरा जोन बन गया, ऊपर रेजिस्टेंस जोन, नीचे सपोर्ट जोन, ठीक है। तो कैंडल के अंदर वापस कैंडल क्लोज हो गई, वन कैंडल वाला लेवल है। तो आप यहाँ पर डायरेक्टली कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले सकते हो, ठीक है। तो ऐसे लेवल्स वर्क करते हैं दोस्तों, मतलब कि क्या है कि मार्केट टारगेट करता है लेवल को कि ऐसे रिवर्सल यहाँ से कैसे होना है, तो यहाँ से फिर कॉल डायरेक्शन के लिए तो ये वाला लेवल हिट हो गया, पर यहाँ पे रुक जाना। फिर यहाँ पे देखना है कि ब्रेकआउट करता है, वापस सेलर्स आए, ब्रेकआउट कर रहा है, वापस सेलर्स आए। फिर यहाँ से देखो 3 से 4 ग्रीन कैंडल आ गए, तो यहाँ से आप कंटिन्यूशन के लिए जा सकते हो, ठीक है। तो ऐसे मार्केट वर्क करता है। तो I hope आपको ये हिस्ट्री में अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलो मैं आपको एक आध ट्रेड लेके दिखाता हूँ। यहाँ पे तो कुछ अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रही है।
सो दोस्तों यहाँ पे मैं ट्रेड लेने का ट्राई करूँगा, तो ये कैंडल क्लोज हो जाए उसके बाद ट्रेड लूँगा। यहाँ पे मेरे को डाउन डायरेक्शन की अपॉर्चुनिटी देखनी है। मैं आपको रीज़न बताता हूँ कि क्यों यहाँ पे मेरे को डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड लेना है। सो, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया, ठीक है। अब मैं आपको रीज़न बताता हूँ कि क्यों यहाँ पे मैंने डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड लिया। तो आप देख सकते हो यहाँ से मार्केट रिवर्स हुआ, यहाँ से रिवर्स हुआ, पर अब मार्केट मार्केट का टारगेट था ये वाला, ठीक है। पर यहाँ पे देखो कि कैंडल के अंदर कैंडल क्लोज हो गए, इसके बाद वापस कैंडल के अंदर कैंडल क्लोज हो गई, बाहर की जो कैंडल थी वो, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेलर थे, ठीक है। सो जैसे ही यहाँ पे लेवल का ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट कैंडल देखने मिली मेरे को, मेरे स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग, मतलब कि मैं प्राइस एक्शन यूज करता हूँ। तो ये जो ग्रीन कैंडल है इसने एक न्यू लो बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को दिखा कि यहाँ पे तो सेलर मतलब कि सेलर्स इंटरेस्टेड है, और नेक्स्ट लेवल था थोड़ा दूर, ठीक है, मतलब कि थोड़ा गैप था। पर यहाँ पे एक बात कंफर्म थी कि यहाँ से सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मेरे को देखनी थी, क्योंकि यहाँ पे सेलर स्ट्रॉन्ग थे, ठीक है। और यहाँ पे मेरे को कंफर्म हो गया था यहाँ पे, ठीक है। तो इसलिए फिर मैंने लेवल का ब्रेकआउट होने का मतलब कि वेट किया कि ये लेवल ब्रेकआउट हो गया, एक रिट्रेसमेंट कैंडल आई, न्यू लो बनाया, तो यहाँ पे मैंने ट्रेड ले लिया, ठीक है। तो आपके सामने ही रिजल्ट है, तो आप लेवल को ऐसे भी काउंट कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है दोस्तों। तो चलो मिलते हैं नए नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।